दुर्गा पूजा के दिन शुरू हो चुके हैं। मुंबई में भी दुर्गा पूजा के मौके पर बड़े बड़े पंडाल सजते हैं और इन पंडालों में हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री के कई फिल्म स्टार्स दर्शन करने के लिए आते हैं। हम सब जानते हैं कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई एक्टर एक्ट्रेसेस हैं जो बंगाली हैं और दुर्गा पूजा में कई सारे सेलिब्रिटीज विश्वास रखते हैं, इसीलिए वो इस ओकेजन पर पंडाल में आकर माता का आशीर्वाद लेना नहीं भूलते हैं। मुंबई का एक पंडाल है जहां पर पूजा काजोल की कजन सिस्टर ऑर्गेनाइज करवाती है और वहां पर सभी लोग मौजूद होते हैं। आज भी इस पूजा में काजोल, रानी मुखर्जी, मौनी रॉय, Jaya बच्चन, अयान मुखर्जी, काजोल की मदर सभी लोग शामिल हुए और सभी स्टार्स ने एक साथ फोटो भी खिंचवाई। सोशल मीडिया पर इन सभी के साथ की पिक्चर भी काफी वायरल हो रही है और वीडियोस भी सामने आई है। दुर्गा पूजा के इस पंडाल में जहां सभी हैप्पी फेसेस थे, वहीं पूरे वीडियो में सबसे ज्यादा ध्यान खींचा है Jaya बच्चन ने। Jaya बच्चन का मीडिया के साथ रिश्ता सब जानते हैं। जैसे ही वो अपने सामने ढेरों कैमरास देखती है, अनकंफर्टेबल हो जाती है और जब इंसान अनकंफर्टेबल होता है तो या तो वो इग्नोर करता है और या फिर वो चिड़चिड़ा हो जाता है। Jaya बच्चन के साथ सेकंड वाली चीज होती है, वो कैमरास देखते ही चिड़चिड़ी हो जाती है और आज भी यही कुछ देखा गया। जैसे ही फोटोग्राफर्स ने इन सभी सेलिब्रिटीज की ग्रुप फोटो और वीडियोस निकालनी शुरू की तो Jaya बच्चन अपने आप को रोक नहीं पाई और ये कहती नजर आई, जल्दी करो जल्दी करो। सोशल मीडिया पर Jaya बच्चन की ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है। कई बार वो अपने मुंह से मास्क हटाती, कभी पहनती, मतलब वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं दिखी और मीडिया पे गुस्सा करते भी नजर आई। उन्होंने स्माइल तो नहीं पास की, लेकिन हाँ, अजीब से चेहरे ज़रूर बनाए और इसी कारण अब सोशल मीडिया पर लोगों के reaction आ गए हैं और लोगों ने Jaya बच्चन को खरी खरी सुना दी है। एक यूजर ने कहा, Jaya जी का बस चले तो मास्क उतार कर वीडियोग्राफर्स पर ही फेंक दे। वहीं एक ने कहा, Jaya बच्चन हमेशा चिड़ी हुई ही नजर आती है। वहीं एक और ने कहा, why always angry. Irritated Jaya Bachchan को देखकर लोग इतने फ्रस्ट्रेट हो गए कि उन्होंने बच्चन साहब से एक रिक्वेस्ट कर दी कि क्या आप Jaya को Rekha से Replace कर सकते हैं। वहीं एक यूजर ने कहा कि पता नहीं हर बार Jaya बच्चन चिड़ी रहती है, फिर भी ये लोग Jaya बच्चन के फोटो क्यों लेते हैं। मैंने कभी इनको ना स्माइल करते हुए देखा है और ना ही कभी इन्होंने पोलाइटली बिहेव किया है। आपकी क्या राय है Jaya बच्चन को लेकर? इतने साल हो गए इंडस्ट्री में रहते हुए, कैसे किससे टैकल करना है ये तो बेसिक चीज़ें हैं जो सभी सेलिब्रिटीज़ जानते हैं। यंग जनरेशन के लोग भी मीडिया को इतने अच्छे से हैंडल करते हैं। क्या Jaya बच्चन इस चीज़ में फीकी रह गई? क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।